Good morning everyone. Nice education platform पर आप सभी का हार्दिक स्वागत है। आज हम बात करेंगे बीएससी PART-1st के फर्स्ट पेपर, जो राजस्थान यूनिवर्सिटी में चालीस नंबर का पेपर होता है, वो पेपर डिस्क्रीट विविक्त गणित। जैसे ही हम विविक्त गणित की बात करेंगे, जो आप इलेवन ट्वेल्थ में पढ़ के आए हो, जैसे set, relation, functions. Unit first में क्या है? Set, relation and function. तो हम सबसे पहले बात करेंगे चैप्टर फर्स्ट जो किसका है, सेट का, और चैप्टर सेकंड जो किसका है, रिलेशन एंड फंक्शन का। देखो भाई इधर B S C part first, इसके बारे में बात करेंगे हम, मैथ्स के बारे में। और मैथ्स में भी हम बात करेंगे बीएससी PART-1st का PAPER 1st, जो क्या है, विविक्त गणित, discrete mathematics. Discrete mathematics discrete mathematics में हम बात करेंगे किसकी, UNIT 1st की। UNIT 1st की UNIT 1st में अपने पास क्या है भाई, set, relation and function. Unit first क्या है भाई, सेट, रिलेशन एंड फंक्शन। हम बात कर रहे हैं यूनिट फर्स्ट, PAPER 1st की फर्स्ट यूनिट, जिसमें है सेट, रिलेशन और फंक्शन, यानी समुच्चय, संबंध, रिलेशन। आप सभी समझते हो रिलेशन का मतलब क्या होता है, संबंध, और फलन। हम बात कर रहे हैं समुच्चय, संबंध और फलन, सेट, रिलेशन एंड फंक्शन। तो सर्वप्रथम हम बात करें, हमें किसके बारे में बात करेंगे? चैप्टर फर्स्ट, जो हमारे discrete mathematics में जो फर्स्ट चैप्टर है, चैप्टर फर्स्ट है, जो किसका है? सेट का, यानी क्या है? समुच्चय। और हम किसकी बात कर रहे हैं? समुच्चय की। सबसे पहले इस बात का पता होना चाहिए कि समुच्चय क्या है। सबसे पहले इस बात का पता होना चाहिए कि समुच्चय क्या है। तो हम किसकी बात कर रहे हैं? समुच्चय। अब समुच्चय सेट, अब आपके ये सब समझ में आ रहा होगा कि ये सेट, हम किसकी बात कर रहे हैं? समूह की। समूह किसका हो सकता है? एक कक्षा के विद्यार्थियों का समूह हो सकता है, एक गांव के सदस्यों का समुच्चय हो सकता है, एक कक्षा में सेवेंटी परसेंट मार्क्स से अधिक अंक प्राप्त करने वाले विद्यार्थियों का समुच्चय हो सकता है, एक शहर की जनसंख्या का समुच्चय हो सकता है, पशुओं का समुच्चय हो सकता है, संख्याओं का समुच्चय हो सकता है। अब हम आते हैं इस शब्द पर, बाकी करते हैं फिनिश। हम किसकी बात करेंगे? सेट की। अब जैसा कि आप ट्वेल्थ में पढ़ के आए हो, उसमें सेट का टॉपिक पढ़ा है आपने चैप्टर फर्स्ट, उसमें क्या लिखा हुआ है? वस्तुओं का सुपरिभाषित संग्रह ही क्या है? समुच्चय। यानी कहें कि वस्तुओं को एक अच्छी तरह से एकत्रित किया गया, एक जगह इकट्ठा कर दिया जाए, उसे हम समूह कहते हैं, संग्रह कहते हैं। हमने संग्रह कर लिया उनका, यानी समुच्चय, यानी हमने एक जो सेट बना लिया। तो इसके एग्जाम्पल्स की बात करें, जैसे किसी कक्षा के सभी विद्यार्थी हैं, उनकी जितने विद्यार्थी हैं वो क्या है? एक समूह है, सेट है वो एक। किसी स्कूल का जो स्टाफ है वो क्या है? सेट है। गांव की जनसंख्या है वो भी क्या है? एक सेट की तरह है। नेक्स्ट हम बात करें, जैसे जितने भी प्रकार के वाहन चल रहे हैं वो क्या है? सेट है। हम कहीं प्राकृत संख्याओं की संख्या वो भी क्या है? एक सेट है। पूर्ण संख्याएं वो भी क्या है? एक सेट है। पूर्णांक हैं, परिमेय हैं, अपरिमेय हैं, वास्तविक संख्याएं हैं, कॉम्प्लेक्स नंबर्स हैं, वो सभी किस प्रकार के रूप में पाई जाती हैं? एक समूह के रूप में पाई जाती हैं। अब हम समूह की बात करें, समूह के प्रकारों की बात करेंगे। हम किसकी बात करेंगे? प्रकारों की बात करेंगे। अब समूह के कितने प्रकार हो सकते हैं भाई? समूह एकल समूह हो सकता है, रिक्त समूह हो सकता है जिसे एम्प्टी सेट कह सक, कह सकते हैं, परिमित समूह हो सकता है, अपरिमित समूह हो सकता है। इधर देखो, हम इसके प्रकारों की बात करें, एकल समुच्चय। अब एकल समुच्चय होगा, एकल समुच्चय रहेगा, उसमें अवयव कितने रहेंगे? एक। जिसमें केवल एक अवयव पाया जाता है उसे क्या कहते हैं भाई? एकल समूह। नेक्स्ट बात करें रिक्त, रिक्त समुच्चय। भाई रिक्त समुच्चय है उसमें कोई भी अवयव नहीं होगा। अब गणित में कोई अवयव को किससे लिख सकते, जहां पर कोई संख्या नहीं है उसे हम क्या कह सकते हैं? जीरो। पर यहाँ पर यदि जीरो आ गया तो जीरो किस में आएगा? जीरो क्या है? कोई अवयव है। समुच्चय में विशेष ध्यान रखने की बात है, समुच्चय में विशेष कि जीरो क्या है भाई? ये किसी समुच्चय का क्या है? अवयव है। तो हम जीरो से तो नहीं लिख सकते, यानी समुच्चय को दर्शाने के लिए मंझले कोष्टक का प्रयोग किया जाता है। ठीक है, समुच्चय में कोई ना कोई अवयव होना चाहिए। एकल समुच्चय में एक अवयव रहेगा तो ये क्या है? एकल समुच्चय। ये क्या है? एकल समुच्चय। और हम बात कर रहे हैं रिक्त समुच्चय की। रिक्त समुच्चय को हम किससे दर्शाएंगे? फाई से। एक समुच्चय आएगा परिमित, एक क्या आएगा? अपरिमित। अब परिमित क्या होता है और अपरिमित क्या होता है, समुच्चय की बात हम बाद में करेंगे। यानी फाइनाइट और इनफाइनाइट क्या होता है। भाई फाइनाइट क्या है? किसी भी चीज़ की बात करें, फाइनाइट जिसको हम काउंट कर सकते हैं, यानी ऐसी संख्याएं जिनको हम गिन सकते हैं, गिन के कह सकते हैं भाई ये दस हैं, ये बीस हैं, ये सौ हैं, ये हज़ार हैं, ये लाख हैं, वो किस में आ जाएंगे? फाइनाइट में। और जैसे इनफाइनाइट, ये एक फाइनाइट सेट है। और इनफाइनाइट की हम बात करें अपरिमित की, अपरिमित में वन टू थ्री। अब इसमें हम काउंट नहीं कर सकते कि इसमें कितनी संख्याएं हैं, यानी जहां हम गिन नहीं सकते, जहां जिनको हम काउंट नहीं कर सकते, वो क्या हो जाएगा? अपरिमित समुच्चय। समुच्चय को लिखने की विधियां, इसे प्रदर्शित कैसे किया जाता है?
ये दो प्रकार से लिखा जाता है, फर्स्ट और ये सेकंड, फर्स्ट और ये सेकंड। पहला निर्माण आएगा समुच्चय निर्माण रूप और दूसरा आएगा सूचीबद्ध रूप। दूसरा क्या आएगा भाई? सूचीबद्ध रूप। अब ये क्या होता है? एक तो समुच्चय निर्माण फॉर्म, जहां पर हमें अवयवों को किसी एलिमेंट से डिनोट करना है। जैसे एक कोई सेट है जिसमें x है जो लेस देन इक्वल फोर है, x है जो क्या है लेस देन इक्वल क्या है भाई फोर है। x किस में बिलोंग कर रहा है? n में। x किस में बिलोंग कर रहा है? नेचुरल नंबर में। अब ये n W Z C R इनकी बात करेंगे। X क्या है? लेस देन इक्वल फोर, और x किस में बिलोंग कर रहा है? N में। X यदि प्राकृत संख्याओं में है तो लेस देन इक्वल फोर में ये कौन सा निर्माण हो गया? समुच्चय निर्माण रूप। यदि हम इसी को सूचीबद्ध करना चाहें तो हम इसमें देखेंगे कि कौन कौन से अवयव हैं। हम इसमें क्या देखेंगे भाई? कौन कौन से अवयव हैं। तो एक का यदि हम इसको डिनोट करेंगे x one two three four, ये क्या हो गया भाई इसका सूचीबद्ध रूप। ये क्या हुआ इसका सूचीबद्ध रूप। यानी समुच्चय को हम दो प्रकार से लिख सकते हैं, फर्स्ट समुच्चय निर्माण रूप, दूसरा सूचीबद्ध रूप। निर्माण रूप में हमने क्या लिखा, x ए कोई सेट है जिसमें x less than equal four, जहाँ पे x belong कर रहा है नेचुरल नंबर यानी प्राकृत संख्याओं में, x belongs to n। और यदि बात करें सूचीबद्ध, सूचीबद्ध में जो जितने अवयव हैं वो आपको समुच्चय में लिखने पड़ेंगे। जैसे इसमें चार अवयव थे, हमने इसको इस फॉर्म में लिख दिया, यानी ये फॉर्म तो कौन सी है? सूचीबद्ध, और ये क्या है? समुच्चय निर्माण रूप। हाँ, समुच्चय के प्रकार कितने होते हैं? एकल समुच्चय होता है, रिक्त समुच्चय होता है, परिमित होता है, अपरिमित होता है, और ये प्रकार है। हम उनकी बात करते हैं। उससे पहले हम लिखते हैं इसकी परिभाषा, समुच्चय की परिभाषा, definition of set, definition of set.
A well defined collection of objects. समुच्चय, समुच्चय किसे कहेंगे भाई? वस्तुओं के वस्तुओं के सुपरिभाषित वस्तुओं के सुपरिभाषित संग्रह को ही वस्तुओं के सुपरिभाषित संग्रह को ही समुच्चय कहते हैं। वस्तुओं के सुपरिभाषित संग्रह को ही समुच्चय कहते हैं। इसे अंग्रेजी वर्णमाला के इसे अंग्रेजी वर्णमाला के बड़े अक्षरों से प्रदर्शित किया जाता है। समुच्चय में उपस्थित समुच्चय में उपस्थित सदस्यों को उस समुच्चय के अवयव कहते हैं। नोट करो भाई सभी, इधर सुनो। Definition of set, a well defined collection of objects, वस्तुओं के सुपरिभाषित संग्रह को ही समुच्चय कहते हैं। यहाँ तक किसी कोई दिक्कत नहीं है ना। इसे अंग्रेजी वर्णमाला के बड़े अक्षरों से प्रदर्शित किया जाता है, यानी समुच्चय को अंग्रेजी वर्णमाला के बड़े अक्षरों से क्या है, दर्शाया जाता है। नेक्स्ट, समुच्चय में उपस्थित सदस्यों को उस समुच्चय के क्या कहते हैं भाई, अवयव कहते हैं। यहाँ तक किसी कोई दिक्कत नहीं है। नेक्स्ट लाइन नोट करो भाई, समुच्चय के अवयवों को मंजिले कोष्टक में लिखा जाता है। यहाँ तक किसी कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए।
चलो भाई सभी उतार लिए, चलो आगे चलते हैं। नेक्स्ट, इसके कुछ एग्जाम्पल्स की बात करते हैं। जैसे कक्षा बारह में पचास प्रतिशत से अधिक अंक प्राप्त करने वाले विद्यार्थियों का संग्रह। नेक्स्ट एग्जाम्पल, कोई भी एग्जाम्पल ले लो, कोई भी। जैसे किसी शहर में रहने वाले सभी व्यक्तियों की संख्या, किसी शहर में रहने वाले किसी शहर में रहने वाले सभी व्यक्तियों का समूह, किसी शहर में रहने वाले सभी व्यक्तियों का समूह। अब नेक्स्ट बात करते हैं, चलो भाई आगे। ये दो एग्जाम्पल हो गए। अब जैसे हम कहना चाहें कि किसी शहर के ईमानदार व्यक्तियों का समूह, भाई किसी शहर के ईमानदार व्यक्तियों का समूह, ईमानदार की हम कोई गारंटी नहीं दे सकते कि कौन सा ईमानदार है और कौन सा ईमानदार नहीं है, इसलिए वो समुच्चय नहीं माना जाएगा। हम कहें कि किसी कक्षा के बुद्धिमान व्यक्तियों का समूह, भाई बुद्धिमान व्यक्ति हम किसी के बारे में ये डिसाइड नहीं कर सकते कि कौन सा अधिक बुद्धिमान है और कौन सा कम बुद्धिमान है, तो वो आपके लिए समूह नहीं माना जाएगा, यानी हम उसको सेट नहीं कह सकते। समझ में आ गया? चलो आगे चलते हैं। समुच्चय को समुच्चय को दो प्रकार से लिखा जा सकता है। समुच्चय को कितने प्रकार से लिखा जा सकता है भाई? दो प्रकार से। हम जैसे दो प्रकार की बात करें, पहले बताया एक समुच्चय निर्माण रूप और एक समुच्चय सूचीबद्ध रूप। अब हम बात करें समुच्चय निर्माण रूप। अभी हमने कुछ देर पहले बात किया समुच्चय निर्माण रूप। यहाँ पर हमने कहा कि x less than four रहेगा और जहाँ पे x belongs to n, ये समुच्चय निर्माण रूप। ठीक है, हम इसको इसमें डिनोट करना चाहें, हम इसको, या आप इसको इस तरीके से लिख सकते हो कि x such that x belongs to n और x less than four, कैसे भी करके आगे पीछे कर दो। ये तो क्या है, निर्माण रूप है, और इसमें कितने एलिमेंट हैं, चार या चार से छोटा। चार से छोटे में कितने आते हैं, माइनस इन्फिनिटी तक। पर इसमें किसकी बात की गई है भाई, केवल नेचुरल नंबर की। नेचुरल नंबर्स की बात की है, नेचुरल नंबर तो एक से होते हैं, तो हम इसको यदि सूचीबद्ध करना चाहें इसी को तो वन टू थ्री फोर। अब हम चलते हैं आगे, इधर देखो, पहला नंबर एक, समुच्चय निर्माण रूप। समुच्चय निर्माण रूप, जैसे कोई माना कोई सेट ए है, माना कोई सेट ए है जो क्या है, A equal to x such that x belongs to n, जहाँ पे x less than equal seven. ठीक है, ये हमने किस में लिख दिया, समुच्चय निर्माण रूप। नंबर टू, नंबर टू एक हो गया समुच्चय निर्माण रूप और दूसरा आएगा सूचीबद्ध रूप। नंबर टू, टू क्या आएगा भाई, सूचीबद्ध रूप। नंबर टू की बात करें वो आएगा सूचीबद्ध रूप। अब सूचीबद्ध रूप की बात करें, यदि हम इसी को रखना चाहें, सूचीबद्ध रूप कैसा रहेगा, माना कोई सेट ए है, माना कोई समुच्चय क्या है, ए है, जिसको सूचीबद्ध रूप करना चाहिए तो वो हो गया one two three four five. ठीक है, फिर से देखो भाई इधर हम समुच्चय के एग्जाम्पल्स की बात करेंगे। कक्षा बारह में पचास परसेंट से अधिक अंक प्राप्त करने वाले विद्यार्थियों की संख्या, तो कक्षा बारह में पचास परसेंट से अधिक अंक प्राप्त करने वाले विद्यार्थी क्या होंगे, निश्चित होंगे, यानी वो परिभाषित होंगे। परिभाषित का कहने का मतलब है कि वो फिक्स हैं, किन किन ने पचास परसेंट से अधिक अंक प्राप्त किया। और हम समुच्चय किसे कहते हैं, a well defined collection of objects, यानी वस्तुओं के सुपरिभाषित संग्रह को। तो ये सुपरिभाषित है, पचास परसेंट जिसने प्राप्त किया होगा उसका इनाम आएगा उसमें अधिक में, तो ये क्या हो जाएगा, एक समुच्चय हो जाएगा। किसी शहर में रहने वाले सभी व्यक्तियों का समूह, भाई कोई शहर होगा उसमें सभी रहने वाले व्यक्ति एक समूह के रूप में ही तो रहते हैं, वो क्या एक सेट है। अब यदि हम इसकी जगह ये कहें कि उसमें झूठ बोलने वाले व्यक्तियों का समूह, वो समुच्चय नहीं हो सकता। हम किसी की गारंटी नहीं दे सकते कि कौन झूठ बोलता है और कौन सत्य बोलता है। नेक्स्ट, समुच्चय कितने प्रकार के होते हैं भाई? दो प्रकार के। कितने प्रकार के होते हैं? दो प्रकार के। दो प्रकार से हम इसको लिख सकते हैं, जिसमें एक समुच्चय निर्माण रूप, माना कोई समुच्चय क्या है, ए है, तो ए निर्माण रूप में x such that x belongs to N, यानी x किसका अवयव है भाई, नेचुरल नंबर्स का, प्राकृत संख्याओं का। प्राकृत संख्याएं कहाँ से शुरू होती हैं, एक से प्लस इन्फिनिटी तक, जीरो नहीं होता है। और x less than equal to bounded है, यानी मैक्सिमम सात तक, यानी ये बिल्कुल सुपरिभाषित है, तो ये क्या है, समुच्चय निर्माण रूप। यदि हम बात करें किसकी, सूचीबद्ध रूप की, माना कोई सेट ए है, सूचीबद्ध करेंगे तो उसमें जो अवयव हैं उनको लिख देंगे, जैसे इसमें one two three four five, one two three four five, ये क्या हो गया इसका सूचीबद्ध रूप। ठीक है भाई, सभी नोट करो।
नोट कर लिए सभी। चलो नेक्स्ट आगे चलते हैं, इसके कुछ एग्जाम्पल्स की बात करते हैं। एग्जाम्पल की बात करते हैं। जैसे एक एग्जाम्पल है, कोई सेट दिया गया है ए, और ए बराबर आपके पास लिखा हुआ है x such that x belongs to अंग्रेजी वर्णमाला के स्वर, अंग्रेजी वर्णमाला के स्वर। ये कौन सा रूप है भाई? ये समुच्चय है, कौन सी फॉर्म में है ये? ये है समुच्चय निर्माण रूप। ये क्या है भाई? समुच्चय निर्माण रूप। हमें इसको कन्वर्ट करना है किसमें? सूचीबद्ध रूप में। हमें इसको किसमें कन्वर्ट करना है? सूचीबद्ध रूप में। सूचीबद्ध रूप, सूचीबद्ध रूप चाहिए तो ए। अब हम इसमें देखेंगे कि इसमें कौन कौन से अवयव हैं, यानी ये क्या है, कोई सेट दे रखा है जो निर्माण रूप में दे रखा है और हमें इसे सूचीबद्ध रूप में करना है, यानी इसमें जो अवयव हैं वो अवयव लिखने हैं यहाँ पे। अब यहाँ पे अवयव कौन कौन से हैं? ए, ई, आई, ओ, यू। अंग्रेजी अंग्रेजी वर्णमाला के स्वर सभी को पता है कौन कौन से हैं, तो वो हम इसमें लिख देंगे। ठीक है, ये आपका आंसर हो गया। सूची समुच्चय निर्माण रूप से हम उसे किस में कन्वर्ट कर दिए? सूचीबद्ध रूप में। चलो भाई आगे चलेंगे। Next example, example number two. ये एग्जाम्पल वन हो गया और ये टू।
ठीक है। दूसरा है कोई सेट दे रखा है ए, ए कोई क्या दे रखा है सेट, जिसमें आपके पास अवयव हैं पाँच है, पच्चीस है, एक सौ पच्चीस है, छः सौ पच्चीस है, ये कोई सेट है। और ये कौन से रूप में है? ये ये आपके पास है सूचीबद्ध रूप में, सूचीबद्ध रूप में। ये कौन, जो कोई सेट दिया गया है वो सेट किस रूप में है? सूचीबद्ध रूप में। और हमें इसको किस में कन्वर्ट करना है? समुच्चय निर्माण रूप में। हमें इसको किस में कन्वर्ट करना है? समुच्चय निर्माण रूप में। यदि निर्माण आए तो हम उसको सूचीबद्ध में कर सकते हैं, तो सूचीबद्ध को हम किस में कन्वर्ट करना है? समुच्चय निर्माण में। वो भी हमें आना चाहिए। जैसे हम बात करते हैं, हम इसका लिखेंगे समुच्चय निर्माण रूप, समुच्चय निर्माण रूप। देखो भाई, कोई सेट क्या था आपके पास? ए कोई सेट था, ए कोई सेट था। उस सेट में क्या दे रखे? पाँच, पच्चीस, एक सौ पच्चीस, छः सौ पच्चीस। यानी ये आपके पास क्या दिया गया है ये आपको पहले पता लगाना पड़ेगा। पाँच है, पच्चीस है, एक सौ पच्चीस है, छः सौ पच्चीस है, ये लगभग क्या है? पाँच के मल्टीपल्स हैं। पाँच को पाँच से मल्टीपल करते जाओ, यानी कि ये आपके पास है फाइव की पावर एन। क्या है? फाइव की पावर एन, सच that जहां पर, या आप ये लिख सकते हो कि x बराबर क्या है फाइव की power n such that n belong कर रहा है किस में? N में, जहां पर जहां पर n होगा तो लेस देन इक्वल पाँच, पाँच का स्क्वायर, पाँच का क्यूब और पाँच का फोर, यानी ये लेस देन क्या रहेगा? फोर रहेगा। ये क्या रहेगा? लेस देन इक्वल क्या रहेगा? फोर रहेगा। ठीक है भाई। x क्या है यहाँ पर? पाँच की पावर n है, और पाँच की पावर n में n किसमें बिलोंग करेगा? प्राकृत संख्याओं में। और प्राकृत संख्याओं में भी n का मान कहाँ तक लेना है? चार तक, एक से चार तक। कंप्लीट हो गया ये, किसी कोई प्रॉब्लम नहीं है ना? चलो भाई नोट करो इसको।
नेक्स्ट भाई आगे चलते हैं। नेक्स्ट आगे हम बात करेंगे समुच्चय के प्रकारों की। इसके किसकी बात करेंगे? प्रकारों की, समुच्चय के प्रकार, समुच्चय के प्रकार, टाइप्स ऑफ सेट। हम किसकी बात करेंगे? टाइप्स ऑफ सेट, समुच्चय के प्रकार। समुच्चय के प्रकार में हम प्रथम नंबर में बात करेंगे परिमित समुच्चय, परिमित समुच्चय, फाइनाइट सेट। ऐसा समुच्चय जिसमें अवयवों की संख्या क्या हो? परिमित हो, सीमित हो, जिनको हम काउंट कर सकते हैं, जिनको हम क्या है काउंट कर सकते हैं, गिन सकते हैं। ऐसा समुच्चय जिसमें अवयवों की संख्या परिमित हो उसे क्या कहेंगे? परिमित समुच्चय। परिभाषा, एक ऐसा समुच्चय जिसमें अवयवों की संख्या अवयवों की संख्या परिमित हो। एक ऐसा समुच्चय जिसमें अवयवों की संख्या परिमित हो उसे परिमित समुच्चय कहते हैं। एग्जाम्पल, जैसे ए कोई सेट है जिसमें है टू, थ्री और फाइव, ये परिमित सेट है। नेक्स्ट एग्जाम्पल, बी कोई सेट है जिसमें अवयवों की संख्या है ए, बी और सी, परिमित है। थर्ड एग्जाम्पल, जिसमें अवयवों की संख्या है ए, ई, आई, ओ, यू, ये क्या है? परिमित है। नेक्स्ट एग्जाम्पल, ए कोई सेट है जो है टू की पावर एन, जहां पर n belongs to N है, n belongs to N and n है लेस देन इक्वल फाइव। ये क्या है? ये सभी क्या है? फाइनाइट सेट है। देखो, एक ऐसा समुच्चय जिसमें अवयवों की संख्या क्या हो? परिमित हो। परिमित किसे कहेंगे? जिसे हम काउंट कर सकते हैं, गिन सकते हैं, वो निश्चित है, उसे क्या कहेंगे? उसे क्या कहते हैं? परिमित समुच्चय। An example, A two three five, तीन अवयव हैं, काउंट कर सकते हैं। पी तीन अवयव हैं। ए इसमें पांच अवयव हैं, अंग्रेजी वर्णमाला के स्वर हैं, काउंट कर सकते हैं। इसकी बात करें टू की पावर एन, जहां पर एन किसमें बिलोंग कर रहा है भाई? प्राकृत संख्याओं में। प्राकृत संख्याएं कहाँ से कहाँ तक लेनी है? पाँच या पाँच से छोटी, यानी एक से पाँच तक, एक दो तीन चार और पाँच। दो की पावर एक दो तीन चार और पाँच, जिसको हम काउंट कर सकते हैं। इसका मतलब ये सभी क्या है? परिमित समुच्चय। ये सभी क्या है? परिमित समुच्चय। नोट करो भाई। नेक्स्ट चलते हैं भाई, दूसरा है अपरिमित समुच्चय, इनफाइनाइट सेट। दूसरा क्या है भाई? अपरिमित समुच्चय, इनफाइनाइट सेट। इसकी परिभाषा की बात करते हैं। एक ऐसा समुच्चय जिसमें अवयवों की संख्या परिमित नहीं हो। अब आप परिमित नहीं कहना चाहिए, कोई ये कह सकता है एक ऐसा समुच्चय जिसमें अवयवों की संख्या को गिन नहीं सकते। जैसे हम परिमित में बात किए थे कि जैसे अवयवों की संख्या को गिन सकते हैं, एक ऐसा समुच्चय जिसमें अवयवों की संख्या को गिन नहीं सकते, गिन नहीं सकते। या ये कह सकते हैं कि एक ऐसा समुच्चय जिसमें अवयवों की संख्या निश्चित नहीं है, अनिश्चित है। एक ऐसा समुच्चय जिसमें अवयवों की संख्या अपरिमित या निश्चित नहीं है। एक ऐसा समुच्चय जिसमें अवयवों की संख्या अपरिमित या निश्चित नहीं है, उसे अपरिमित समुच्चय उसे अपरिमित समुच्चय कहते हैं, उसे अपरिमित समुच्चय कहते हैं। इसके भी कुछ एग्जाम्पल्स की बात करते हैं। जैसे एक एग्जाम्पल दिया गया, x such that x belongs to n। N प्राकृतिक संख्याओं प्राकृतिक संख्याओं गिन नहीं सकते, अनंत है, अपरिमित समुच्चय है। एन एग्जाम्पल a बराबर x such that x belongs to किस में, r में। रियल नंबर वास्तविक संख्याओं गिन नहीं सकते हैं। एक एग्जाम्पल थ्री की पावर एन सच that जहां पर एन बिलोंग कर रहा है जेड में। अब इधर देखिए, अपरिमित समुच्चय एक ऐसा समुच्चय जिसमें अवयवों की संख्या निश्चित नहीं है, अपरिमित है, उसे क्या कहते हैं? अपरिमित समुच्चय। जैसे प्रथम एग्जाम्पल की बात करें, ए है जहां पर x such that x belongs to N, ये x है अवयव, जो कितने अवयव हैं? प्राकृत संख्याएं, प्राकृत संख्याओं को नहीं गिन सकते, अपरिमित समुच्चय है। यहाँ पर x such that x belongs to किसमें है? आर में। वास्तविक संख्याओं को काउंट कर सकते हैं क्या? नहीं। इसका मतलब ये भी क्या हुआ? अपरिमित समुच्चय। पी पी कोई समुच्चय है जिसमें क्या दिया गया है? तीन की पावर एन, तो एन किसमें बिलोंग कर रहा है? जेड में। पूर्णांक संख्याएं जेड से किसी और किसको डिनोट करते हैं? पूर्णांक को, जो माइनस में भी चले चलती हैं और प्लस में भी। काउंट कर सकते हैं क्या? नहीं। निश्चित है क्या? नहीं। इसका मतलब ये भी क्या हो गया? अपरिमित समुच्चय। ये भी क्या हो गया? अपरिमित समुच्चय। नोट करो भाई। नेक्स्ट चलते हैं भाई, एक एग्जाम्पल देखो। एक कोई सेट दे रखा है एस, एस क्या है? कोई समुच्चय जिसमें आपके पास दे रखा है कि एक समतल में रेखाओं का समुच्चय, एक समतल में रेखाओं का समुच्चय। अब ये प्लेन है, ये दिख रहा है क्या है? प्लेन है। अब कोई भी हमने ये प्लेन लिया, इस प्लेन में जो रेखाओं का समुच्चय बनेगा, देखो भाई ये प्लेन है, इस प्लेन में हम कितनी भी रेखाएं बना सकते हैं, इस प्लेन में हम कितनी भी रेखाएं बना सकते हैं। इन्फिनिटी है कि नहीं है? इन्फिनिटी है तो ये क्या है? अपरिमित सेट है। ये क्या है भाई? अपरिमित सेट। ठीक है भाई, आज के लिए इतना ही, धन्यवाद, thank you. कल मिलते हैं भाई सुबह सात बजे से, फर्स्ट ईयर की फर्स्ट यूनिट चलेगी सात से आठ। Thank you, live.